नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं रीनू यादव।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं अपर्णा मौजम। वक्त तेज रफ्तार खबरों का है।
और चलिए पहले सबसे पहले बात Rajya Sabha चुनाव से जुड़ी बड़ी खबर की करेंगे, जहां पर MP से निर्विरोध निर्वाचित हुए bjp प्रत्याशी केंद्रीय मंत्री एल मुरुगन का निर्विरोध निर्वाचन हुआ है।
बंसीलाल गुर्जर, माया नारोलिया का भी निर्विरोध निर्वाचन हुआ है। बड़ी खबर आपको इस वक्त की बता रहे हैं, जहां बिना किसी विरोध के चुने गए हैं ये प्रत्याशी, bjp के उम्मीदवार Rajya Sabha पहुंच गए हैं।
तो देखिए कि उमेश नाथ महाराज का निर्विरोध निर्वाचन, bjp प्रत्याशियों का निर्विरोध निर्वाचन की जानकारी इस वक्त Rajya Sabha चुनाव से जुड़ी हुई बड़ी खबर। MP से निर्वाचित हुए bjp प्रत्याशी और यहां पर कोई भी विरोध नहीं, एकजुट होकर सभी ने समर्थन किया है, जिनमें कुछ प्रमुख नाम शामिल हैं जो कि आपको बता रहे हैं। केंद्रीय मंत्री एल मुरुगन का निर्विरोध निर्वाचन हुआ, तो वहीं बंसीलाल गुर्जर भी इसमें शामिल हैं, माया नारोलिया निर्विरोध निर्वाचित की गई हैं, उमेश नाथ महाराज का भी नाम शामिल है।
और बाकी समर्थक उनसे मिलने पहुंचे, फूल मालाएं देकर, बुके देकर उनका अभिनंदन किया गया है। तस्वीरों में आप चारों bjp के प्रत्याशियों को देख रहे हैं जो अब Rajya Sabha पहुंच गए हैं। बिना किसी विरोध के ही इनका चयन हो गया।
मध्य प्रदेश भाजपा से नवनिर्वाचित Rajya Sabha सदस्य यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं।
अरे यार, इसके भी कुछ।
अ, हम यहाँ बंसीलाल गुर्जर जी भी हैं, केंद्रीय मंत्री एल मुरुगन जी मौजूद हैं, माया नारोलिया भी यहाँ पर, अ, अभी नवनिर्वाचित सदस्य हैं। हम बात करते हैं, अ, सबसे, अ, Rajya Sabha में आज निर्वाचन हो, हो चुका, आप प्रमाण पत्र लेने जा रहे हैं अब।
जी, भारतीय जनता पार्टी ने हमको महती जिम्मेदारी दी है और निश्चित ही पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के सपने को साकार करने के लिए जो सबसे पीछे है, सबसे नीचे है, उस व्यक्ति को समाज में बराबर के दर्जे पर लाने के लिए माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार जो काम कर रही है, उन कामों के बहुत ही बेहतर परिणाम हमको देश में देखने को मिल रहे हैं। और उन परिणामों को देने के लिए एक कार्यकर्ता के रूप में माननीय नरेंद्र मोदी जी ने हमको चुना है। ये हमारा सौभाग्य है कि हमारी भी सहभागिता भारतीय जनता पार्टी ने मोदी जी के साथ काम करने के लिए तय की है।
आप किसान नेता भी हैं, एक किसान आंदोलन को लेकर एक माहौल बना हुआ है, किस तरह से क्या, क्या हो रहा है?
देखिए, मैं ये कहना चाहता हूँ कि 2014 के पहले देश के किसानों का जीडीपी में जो रोल था वो साढ़े तेरह पौने चौदह प्रतिशत था। नरेंद्र मोदी जी ने 2016 में कहा, एक कमेटी बना करके और सर्वे कराया और कहा कि भाई किसानों की माली हालत को कैसे सुधार सकते हैं, उस पर कमेटी रिपोर्ट दे। उस कमेटी ने जो सुझाव दिए, उन सुझावों के आधार पर माननीय नरेंद्र मोदी जी ने घोषणा की थी कि हम 24 तक किसानों की आमदनी को दुगना करेंगे। मुझे खुशी है आज कहते हुए कि नरेंद्र मोदी जी के जो प्रयास हैं और उन प्रयासों के जो परिणाम हैं, भारत सरकार की जो पहल है, उस पहल के जो परिणाम हैं वो आज परिलक्षित हो रहे हैं। और आज देश के किसानों का जीडीपी में रोल जो 2014 में साढ़े तेरह प्रतिशत के आसपास होता था, वो आज तेईस प्रतिशत से ज़्यादा है। मतलब हम दुगने के आसपास पहुंच रहे हैं। हमें पूरी उम्मीद है कि मोदी जी के नेतृत्व में बहुत जल्दी भारत देश का जो किसान वर्षों से उपेक्षित था, उनकी उपेक्षा को दूर करने का काम माननीय नरेंद्र मोदी जी ने किया है और उसके बहुत अच्छे परिणाम देश में आ रहे हैं।
सर, आप क्योंकि देश के दिल MP से आप दूसरी बार लग,
नहीं नहीं हो गया, मैडम से ले लो। नहीं नहीं, मैडम से ले, मैडम से ले लिए।
आपको निर्वाचित हुई हैं आप।
हम राष्ट्रीय नेतृत्व हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का बहुत बहुत अभिनंदन करते हैं। प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में कार्यक्रमों के माध्यम से और अद्भुत महिला हितैषी योजनाओं के माध्यम से महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त, राजनीतिक रूप से सशक्त और शैक्षणिक रूप से सशक्त करने का काम जो हमारे प्रधानमंत्री जी की सरकार कर रही है, हम महिलाओं के आगे उनके पदचिन्हों पर चलते हुए उनके मार्गदर्शन में महिलाओं को और आगे बढ़ाने का काम करेंगे, क्योंकि स्वयं सहायता समूह के माध्यम से आज महिलाएं लाखों की संख्या में स्वयं तो आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर हुई हैं, उन्होंने दूसरों को भी रोजगार देकर ये सिद्ध कर दिया है कि प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व वाली सरकार महिला स्वयं सहायता समूह के माध्यम से छोटे-छोटे उद्योग धंधे।
और चलिए अब एक नजर सुपरफास्ट हंड्रेड पर।